दैनिक राशी फल चंद्रगरह की गर्णा पर अधारी थे राशी फल निकालते समय पंचांग की गर्णा और सथी खगोली अविश्यशन किया जाता है दैनिक राशी फल में सभी 12 राशियों का भविश्यफल बताया जाता है इस राशी फल के जरिये आप अपनी डैने की योजनाओं को सफल बनाने में काम्याब रहेंगे आज की राशी फल में आपके लिए जौब, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ सम्मंध, सेहत और दिन भर में होने वाली घटनाओं का भविशेफल होता है चलिए बताते हैं क्या कहती है आपकी राशी शुरुबात करने से पहले बता दें आपको हमें पुरी जानकारी वेबसाइट्स और अरन जगों से प्राप्त ही है चलिए शुरुबात करते हैं और सिबसे पहले बात करते हैं मेश राशी वालों की आज का दिन आपके लिए निला जुला रहेगा वेबसाइट कर रहे लोगों को आज सायमकाल के समय तक कोई खास दील फाइनल हो जाएगी जो आपके बिजनस को उचायों तक पहुँचाएगी राज्जु से भी आज आपको विशेई सम्मान प्राप्त होता दिख रहा है भौतिफ विकास का योग अच्छा बनता दिख रहा है आज आप अपने परवार के लोगों के साथ कुछ समय वेतित करेंगे जिससे सामाजिक शेत्र बढ़ेगा और आपकी यश की किर्थी चार योग करेंगे व्यवसाई कर रहें लोगों का ध्यान आज नहीं योजनाओं पर लगेगा किसी देवी स्थान की ट्रैवल से आज आपके मन को खुशी होगी यदि कोई कानूनी विवाद चल रहा है तो उसमें आज सफलता मिलेगी आज सायम काल तक आपकी उलजहने दूर ह होगी चले बात करते हैं मितन राशिवालों की आज का दिन आपके लिए काफी रचनात्मक रहेगा आप काफी समय आज अपने बिजनस के रूके हुए कारे को पूरा करने में व्यतईत करेंगे जिससे आपके लमबे समय से रुके हुए कारे पूरे होंगे जोप से विशेश कारे को करने की जिम्मेदारी आपको सौपी जा सकती है आज जौब में किसी विशेश कारे को करने की जिम्मेदारी आपको सौपी जा सकती है जिसे आप महनत से समय पर पूरा करेंगे चलिए बात करते हैं करक राशी वालों की आज का दिन आपके लिए मिश्रित पर करेंगे उसका भविश में आपको फल अवश्य मिलेगा आज आप अपने वैवसाय के बिखरे कार्यों को पूरा करने के लिए एक रनीती बनाएंगे जिसे आप आलस्य को दूर भगा कर ही पूरा कर पाएंगे जीवन साथिका भरपूर सहीयोग मिलेगा प्रेम जीवन में एक नई उड़जा का संचार होगा सायमकाल का समय आप अपने मित्रों के साथ घूमने फिर्णे में व्यतीत करेंगे चलिए बात करते हैं सिंग राशी वालों की आज का दिन आपके लिए काफी विस्तावा भागदोड भरा रहने वाला है आज आप संतान के भविष्य की योजनाओं पूरा करने में भी कुछ वैस्त रहेंगे और भागदोड भी अधिक रहेंगी जिस सायमकाल के समय आपको ठकान भी मैसूस होगी वैस्ता के बीच आप अपने दांपत्य जीवन के लिए समय निकालने में काम अपने माता पिता के साथ कुछ विशेश मुद्धों पर बाचीत करने में वितीत करेंगे चले बात करते हैं करने राशी वालों की आज का दिन आपके लिए मिलाजूला रहेगा आज आपके परिवार में किसी शोभवा मांगनी कारेक्रम पर चर्चा हो सकती है इसमें आप आपको अपने पीता जी की सलाह के आपशक्ता होगे ससुराल पक्षु से सम्बंधों में सुधार होगा यदि आज किसी मित्र को धन उधार देना पड़े तो सोच समझ कर दें क्योंकि उसके वापस आने की उम्मीद कम है आज आपको अपने वेभार में सयम वा सावधानी बर जा सकता है आर्थिकी सिती मजबूत होगी चले बात करते हैं तुला राशी वालों की आज का दिन आपके लिए निश्चित परणाम लेकर आएगा आपके कार्य वेभार से जुने सभी विवाद आज जो समाप्त हो सकते हैं नए प्रोजेक्ट पर भी कुछ कार्य शुरू ह हो सकता है यदि संपत्ति संबंधी कोई मामदा चल रहा है तो उसमें आज आपको निराशा हाथ लग सकती है नए प्रोजेक्ट पर भी कुछ कार्य शुरू हो सकता है आज अपने जीवन साथी के लिए कोई पहार आप खरीश सकते हैं चले बात करते हैं व्रश्चिक राश सकता है जिससे आप अपने परिवार के सदस्यों की सभी फर्माईशें भी पूरी करेंगे घर में कुछ नुमा माहौल बना रहेगा जोब या व्यापार में कुछ नवीनता ला सके तो आगे चल कर आपको इसका भरपूर लाब होगा कारे में नई जान आएगी सायमकाल का स समय आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ देश दर्शन के लिए जा सकते हैं चलिए बात करते हैं धनुराशी वालों की आज का दिन आपके लिए तरकता से चलने का होगा बिजनिस के मामले में यदि थोड़ा सा जोखी मुठाए तो बड़ा लाब होने की किसी अपने क उसे पहचानने की जरूरत होगी रोजमर्रा के कारियों से परे कुछ नए कारियों में आज हाथ हजमाएंगे जिसका आपको लाब भी होगा जौब कर रहे लोगों को आज अपने विवहार ववाणी दोनों में सौमेता रखनी होगी चलिए बात करते हैं मकर राशी वालों हैं रोजमर्रा के घरेलुकारियों को आज का आपको सुनहरा मौक मिलेगा और हो सकता है कि पुत्रवा पुत्री के विवाह से समधित कोई फैसला आज आपको लेना पड़ी आपको अपनी मादाजी की स्वास्त के प्रति सचेत रहें कोई रोग परेशान कर सकता है यह ऐसा हो तो डॉक्टर की सलाह अवश्य ले सायंकाल का समय आप अपने जीवन साथी को कहीं बाहर ले जा सकते हैं घर परवार में सभी का ख्याल रखें सेहत का द्यान रखें चले बात करते हैं कुम्भराशी वालों के आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहेगा आज आपको निस्वास्त के प्रति साफधानी बरतनी होगी क्योंकि लंबे समय से चल रही धकान आज आपको परिशान कर सकती है बिजनस कर रहे लोगों के लिए आज दिन उत्तम रहेगा आज लाभ के नए अपसर मिलेंगे इसलिए जल्दवाजी में कोई भी निर्णा ना ले हर कारि समझ कर लें विद्यार्थियों को आज विदेश में जाकर शिक्षा ग्रहन करने का मौका मिलेगा विद्यार्थियों को आज विदेश में जाकर शिक्षा ग्रहन करने का मौका मिलेगा चंतान के विवा में आ रही वबाधा पिताजी की सलाह से दूर होगी सामाजिक शेत्र आपको भरपूर लाब होगा यदि कोई परिशान है व्यक्ति मिले तो उसकी मदद अवश्य करें आज आप अपनी बुद्धी का प्रयोग करके सब कुछ पा सकते हैं जिसकी आपको अभी तक कमी थी घर्म परिवार में चल रही दिकत परिशानी को आप अपने प्यारे और म् परिशानकारी वेबसाइट से रहने जगों से प्राप्ति ये जानकारी आपको कैसे लगया आप हमें कमेंट वॉक्स में कमेंट कर जरूरी होता है नेक्स राइन इस परेच्छल रिपोर्ट